दोस्तों, ये है BigMuscles की तरफ से आने वाला एसेंशियल whey protein, जो कि BigMuscles का सबसे सस्ता whey protien है। लगभग 600 से 700 रुपए में आपको एक केजी का ये पैक मिल जाएगा और वो भी फ्लेवर्ड whey protien. तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको इस एसेंशियल whey protein की सच्चाई बताने वाला हूं। अगर आप इस whey protein को खरीदने के बारे में सोच रहे हो तो उससे पहले ये वीडियो जरूर देख लेना। तो चलिए इस वीडियो में इस whey protein की मां चोदते हैं। So let's get started with this video. तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस whey protein की क्वालिटी के बारे में। इन्होंने बॉक्स पे सबसे ऊपर ही मेंशन किया हुआ है 24 ग्राम प्रोटीन। ठीक है, मान लिए 24 ग्राम प्रोटीन है, लेकिन स्कूप का साइज क्या है? स्कूप का साइज अगर आप पीछे की तरफ देखोगे 48 ग्राम का स्कूप है। मतलब इतना बड़ा स्कूप और उसके अंदर मात्र 24 ग्राम whey protein, मतलब 50%। अच्छा, ये तो ये 50% जो क्लेम कर रहे हैं, लेकिन सच्चाई इनकी उससे भी ज्यादा खराब है। इसकी मैंने कई लोगों की लैब टेस्ट रिपोर्ट देखी, उसमें 24 ग्राम 15 ग्राम तक नहीं निकल रहा। मतलब गेनर के नाम से बेचो तुम इसे, प्रोटीन के नाम से लोगों को चूतिया क्यों बनाए जा रहे हो? दोस्तों ये देखिए, इतना बड़ा स्कूप है, मुझे नहीं लग रहा कि ये 48 ग्राम का है। मैंने चेक किया था, ये लगभग 55 ग्राम के आसपास आ रहा था। इतना बड़ा स्कूप और मात्र 10 से 15 ग्राम whey protein, मतलब ये मजाक चल रहा है। प्रोटीन के नाम से आप कुछ तो भी बेचे जा रहे हो। ठीक है, वो सब तो ठीक है, लेकिन मिक्सेबिलिटी इतनी खराब है दोस्तों, विश्वास मानो आप। मैंने एक स्कूप एक गिलास पानी में मिलाया, सेकर में अच्छे से मिलाया, एक से डेढ़ मिनट तक मैंने सेकर को हिलाया। हाँ, सेकर को हिलाया मैंने, कुछ और नहीं। उसके बाद भी इसमें दाने रह गए थे, मतलब कि इतने बड़े बड़े दाने की अलग से ही आपको गुठला दिख जाएंगे। मतलब क्या बकचोदी चल रही है। मिक्सेबिलिटी इतनी खराब है, टेस्ट उससे भी ज्यादा वाहियात। मतलब एक बार आप जो प्रोटीन को घोल लोगे ना, सूंघोगे, ऐसा लगेगा पता नहीं कौन से केमिकल मिला के आपको दे दिए। वे जो प्रोटीन होता है ना, वो मिल्क से बनाया जाता है। ये बहन के लोड़े पता नहीं कहाँ से क्या घोल मोल के बना रहे हैं, कहाँ का केमिकल डाल रहे हैं। देखिए, मैं आपको एक सच्ची बात बता दे रहा हूं, अगर आप अपने शरीर को खराब नहीं करना चाहते तो दूर रहना इस प्रोटीन से। भाई 700 रुपए बचा लो, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ मत करना, नेचुरल डाइट लेना है ले लो। फालतू ये लेके अपने शरीर को खराब करोगे तो मेरा बात मानो भाई लोगों, तुमसे ज्यादा पागल कोई नहीं है। हाँ, मैं आपको ये वीडियो इसलिए लाके बता रहा हूं, मैंने खुद इसको मुश्किल से 4-5 स्कूप यूज किए होंगे। मतलब स्कूप देखो 4-5 दिन मैंने लिया, मैं आपको सच्चाई एक बात और बताना तो भूल ही गया। इसे लेने के बाद तुरंत दस्त लगते हैं, पता नहीं क्यों। पोस्ट वर्कआउट में लेता हूं इस एक स्कूप, आधे घंटे बाद कंफर्म मेरे को दस्त लग जाते हैं। पता नहीं बहन के लोगों ने क्या मिला के दे दी है इसमें, मतलब क्या चूतिया बनाए जा रहे हैं लोगों को। हाँ, तो आपको इससे बच के रहना है। ये वे प्रोटीन नहीं है, ऐसा नहीं है मैंने इससे पहले प्रोटीन नहीं लिए, काफी सारे प्रोटीन लिए, लेकिन ऐसी समस्या उनमें आई ही नहीं है। वो रहते हैं नेचुरल, उनकी लैब टेस्ट रिपोर्ट भी आई है, बिल्कुल सच्चे, मतलब बहुत अच्छे प्रोटीन। और ये पता नहीं क्या फ्लेवर की बात करें, केफर, केसर कुल्फी, मतलब फ्लेवर के नाम पे क्या टट्टी दे दी उन्होंने, टट्टी घोल के दे दी, ऐसा लग रहा है मेरे को। खैर फ्लेवर व्लेवर तो भाड़ में जाए, प्रोटीन ही उसमें है नहीं है। प्रोटीन के नाम पे पता नहीं क्या बेचे जा रहे हो तुम, कहाँ कहाँ की चीज़ें मिला दी हैं, ठीक है, कोई भी सर्टिफिकेशन नहीं है, मसल बिल्डिंग वगैरह, ये तो भाई फर्जी चीज़ें मिला के दे दोगे मसल बिल्डिंग और इनके नाम पे लोग बाग खरीद लेंगे। बस आपका ये प्रोडक्ट इसलिए चल रहा है क्योंकि ना सबसे सस्ता यही मिल रहा है। हाँ, आप देखो अमेज़न पे सर्च करो, फ्लिपकार्ट पे सर्च करो, 500, 600, 700 रुपए के अंदर में आपको एक किलो का डब्बा मिल जाएगा। और अदर ब्रांड में, अच्छे ब्रांड देखोगे ना, आपको दो से ढाई हजार रुपए का एक किलो whey प्रोटीन मिलेगा। हाँ, और कोई इतना सस्ता दे रहा है तो भाई उसके पीछे झोल तो होगा। मैं आपको बता रहा हूँ सच्चाई, ये जो इतना सस्ता whey प्रोटीन दे रहे हैं ना, गांड मार रहे हैं लोगों की, ठीक है ना, इससे बच के रहना है तुम लोगों को। ये प्रोटीन तो लेना ही नहीं है, मना कर दिया मैंने, नहीं मतलब नहीं, ठीक है ना। मेरी भली बिग मसल वाले बाद में गांड मार दें, वीडियो डाउन कर दें, माचो दान दो, लेकिन मैं आपको ये फालतू का बकवास प्रोटीन लेने से हरगिज रोकूंगा, ठीक है ना। मैं नहीं चाहता कि आपका पैसा और शरीर दोनों ही चीजें खराब हो जाएं, ठीक है। तो दोस्तों अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी हेल्पफुल लगा हो तो आप वीडियो लाइक जरूर करें, और मन में कोई भी सवाल हो बेझिझक होकर कमेंट में पूछो, मैं वहां आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो मिलते हैं ऐसी किसी और informative video में, और अगर आपके मन में ऐसा ही कोई टट्टी सा ब्रांड हो, उसकी भी माँ चोदना हो, बता देना कमेंट करके, मैं उसके ऊपर भी वीडियो ले आऊंगा, ठीक है ना, बिंदा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।